कमपैंट्स हमारे चैनल में आपका एक बार फिर से सवागत है इस वीडियो में हम सीखेंगे और जानेंगे कि डिस्कलोज क्वैंटिटी क्या होती है इसका इस्तमाल कैसे किया जाता है और किस परकार से आपको इसका पेनिफिट हो सकता है इस वीडियो को लाज तक देखते र तो आपके सामने पूरा page open हो जाता है आप देख सकते हैं यदि आप डिलॉरि में खरीदना चाहते है या फिर margin में खरीदना जाते हैं या फिर intraday में खरीदना जाते हैं सब में आपको एक option दिखाई दे रहा है validity के बगल में आप देख सकते हैं disclose quantity ये आपको देखने को मिल जाती है तो इस वीडियो में हम बात करेंगे किस परकाश से इसका इस्तमाल किया जाता है और इससे आपको क्या benefit होगा आप देख सकते हैं सबसे पहले हम इस share को देख लेते हैं आप देख सकते हैं इस share में आपके सामने एक option दिखाई दे रहा है ask price 40.15 पैसे और quantity है 621.21 रुपे अब देख सकते हैं यह connection वाले उसके बाद आप देख सकते हैं bid quantity और bid price यह है खरीदने वाली इसमें आपको सुन्ने सो कर रहा है आप देख सकते हैं सुन्ने सो कर रहा है अब हम बात करते हैं disclose quantity का इस पर क्या असर होता है और किस परकार से आप इसे यूज कर जकते हैं आप देख सकते हैं जहां नॉर्मल ओडर लगाएंगे या स्टोप लोस लगाएंगे या रोब ओडर लगाएंगे रोब ओडर में भी लग सकता है नॉर्मल ओडर में रोब स्टोप लोस में नहीं लगता कि वह तो खरीदने के बाद ही आप लगाते ह हैं मानली जी आपकी जो quantity हैं बलक के अंदर है मतलब ज्यादा quantity है तो इसे छुपाने के लिए disclose quantity फीड करते हैं minimum आप 10% यूज कर सकते हैं और highest आप यूज कर सकते हैं 90% मानली जी आपने 10,000 quantity है और आप मानली जी बीस परसेंट छुपाना चाते मतलब 2,000 quantity छिपाना चाते हैं क्योंकि जहां मैंने दिखा था bid price वहां सुनने दिखाया गया है मानली जी हम order palace करते हैं तो हमारा दिखाएगा 10,000 यदि हम disclose quantity के अंदर 2,000 डाल देंगे तो दिखाएगा 8,000 मतलब लोग sale कम करेंगे इस परकार से आप इसका इस्तमाल कर सकते हैं और highest आप देख सकते हैं 90% मतलब 9,000 quantity ऐसा गर के लिदी हम कोई भी sale buy करते हैं तो लोग sale नहीं करते हैं उनको अंदाजा नहीं होता कि ये market उपर जाएगी नीचे जाएगी इस परकार से आपकी जो quantity है वो छुप जाएगी 9,000 और 100 होगी केवल 10,000 इससे आपको काफी benefit होगा आगे आने वाले समय में जो आपने share लिए हैं अब हम बात करते हैं आप देख सकते हैं disc close disc मतलब display close मने छिपा हुआ quantity मने quantity छिपी हुई quantity मतलब जो आपकी quantity है जो display हुई है उसको छिपाना ही disclose quantity कहलाता है इस परकार से आप बलक में यदि कोई भी quantity यादि खरीदते हैं तो इसके लिए आप लगाएंगे disclose quantity लगाएंगे minimum 10% और maximum लगाएंगे 90% और डे में खरीदना चाहते हैं या आयोसी डे का मतलब होता है उसी दिन आपका बाई हो जाएगा और आयोसी का है immediate order cancel मतलब यदि तुरंत खरीदा गया तो ठीक है नहीं तो cancel हो जाएगा इसलिए आपको डे ही रखना होता है उसके बाद simply आपको यह है बाई कर देना है अपनी जो limit है वो भी आप सेट कर सकते हैं माली जी 49 रुपिम खरीदना चाहते हैं और quantity है आपकी 10,000 तो आप disclose the quantity हाप यूज कर सकते हैं minimum 10 और maximum 90 परसेंट यह होती है disclose quantity जो bulk के जो shares आप बाई करते हैं उसमें आप यूज करेंगे आई होप आपको जानकारी अच्छी लगी होगी का तो वीडियो को लाइक कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा हमारा चैनल देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों